हाई ब्रीवन दिस इस अमन तिलक फ्रों एंस न्यू डेली गाइस मैं आपको बता दूं बहुत थका हुआ हूँ मैं इस वक्त लेकिन मैं यह वीडियो बना रहा हूँ के वल आप सब के लिए सच्चाई का चहरा आपके साथ रूप रूप कराने के लिए मैं वीडियो बना र इससे पहले मैं स्टार्ट करूं मैं आपको बता दूं बहुत अच्छे माइंड मैप्स फ्री ओफ कॉस्ट्स चैप्टर वाइस मेरे टेलीग्राम चैनल पर दिया है उसको जरूर जोइन कर लेना चाहे यह वीडियो देखो या ना देखो टेलीग्राम चैनल पर मेरा हमेश अगर जैसे यह जो कुशन था ना यह जो आज मैं वीडियो बनाने वाला हूं यह मैंने आपके सारे डाउट्स के और जो मैंने एक्स्पीरियंस किया है ना पिछले तीन सालों में उसके बिस्स पर बनाये कहा आप गलती कर रहे हैं इससे आप जान जाओगे मैंने देखा है कि friends यार तीन किसम के experts हैं पहले वो जो की अराम से बैड़ पे आराम से बैटके वीडियो देख रहे हैं बैड़ पे आराम से लेटके पढ़ाई कर रहे हैं और जबकी भी मार लेते हैं बीच में तो मैं आपको पहले ही बता दूँ जिस देन नीट का exam होगा ना मैं बता करो अपने बारे में नहीं सोचना तो यार अपने पेरेंट्स के बारे में सोचो इतने सेलफिश मत हो जाओ इतने सेलफिश मत हो कि बस अपने बारे में सोचो अपने पेरेंट्स के अपने ओफिस जाके और उसके बाद भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपकी मम्मी आपके लिए इतना अच्छा खाना बना रही है, आपको सपोर्ट कर रही है, आपके घर में एक शांत महल बना के कोशिश कर रही हैं आपको रहने का, तो उनके लिए पढ़ो, राइट, सो प आपको दिलासा दे रहे हैं कि पढ़ रहे हैं, लेकिन असली में नहीं पढ़ रहे हैं, राइट, सो ऐसे मत करो यार, ऐसे यार, नीड भी मत दो, कोई फायदा नहीं, इससे अच्छा, मत करो यार, अपने आपको जूटा दिलासा मत दो, ठीक है, दूसरी क्लास के एस्परे एली मैं फोड के दिखाऊंगा, ठीक है, और एक एक कमेंट पे 500-600 लाइक सा जाते हैं, इस वाले, कि नीड 20 क्राक, आइगल नीड, क्राक नीड 20, 600 लाइक आगे इस पर, यार, मैं किसी को या दिमोटिवेट नहीं कर रहा है, लेकिन मैं सच बत बता रहा हूं, ये जब लि पुर्तियार, एम जैदी, मैं करके दिखाऊंगा, लेकिन ये लोग, रियाल्टी के कोंटाक्ट में नहीं है, ये लोग नहीं समझ पारें, कि ये भई, टूमेन पढ़ेंगे, आकाश, एलेन, जो भी उनके मोडियूल्स हैं, वो बड़े-बड़े पढ़ेंगे, लेकिन रि आपसी यही चीज़ कहूँगा, कि आपसी यही चीज़ कहूँगा, कि आपके जो इंडिया के प्रिमियर इंस्ट्यूट्स हैं, वो जैसे जिपमर, मौलाना अजाद, भी हू, मैंसी, लेचैंसी, और थार्ड लेवल पर होना चाहिए, आपका कि जो टॉप्मोस्ट है, वो जैली, ऐसा नहीं है कि यार, बस आप एम्स जैली के लिए टार्गेट करोगे, तो हो सकता है आप 200-300 पर है जाओ, जानते हो क्यों, क्यों कि आप डिवियेट हो जाओगे अपने टार्गेट से, सबसे पहले आपको stepwise gradation में बढ़ना है, तो यार यह जो दूसरे क्लास के एसपरेंट से नहीं हाथ जोड के विंती यार, ऐसे अपने जूटा दिलासा मत दो, नीट के एक्जाम जब अभी तो बहुत confidence में हो कि यहां कर लेंगे, कर लेंगे, और आप लोग अभी सोच जोचों हो ना, कि यार 200 नंबर आ रहा है अभी, और नीट के एक्जाम में अभी सोटे हुए आओगे, अपने आप से आखे नहीं मिला पाओगे, जो सारे कमेंट्स लिख्षे होगे ना, नीचे कि क्रैक नीट फोडेंगे, नीट फोडेंगे, नहीं हो पाएगा, और फिर से रहां ड्रॉप कर रहे होगे, अपने पेरेंट्स का पैसा वेस्ट कर रह होगे, अपने पेरेंट्स का टाइम उश्ड कर रहे होगे, और उससे जाना खुद सेल्फ गिल्ट में रह रहे होगे, अब मैं बात करने वाल हो, अब अब क्लास थे ऑलां क्लास थ्री के जो एसपेरेंट्स है, भनक धना क्लास ध्री, अब ये थर्ड ざ नहीं Карिक बाड़ लेकिन खुश है इस वक्त फिक उनको पता है जितनी हो महनत कर रहे उसके वाड़िंग 500 उनका ठीक है और वो ऐसा नहीं है कि यार 700 का टारगेट कर रहे उनका टारगेट ही 600 का है और स्टेफ वाइस रिडेशन में ला रहे हो उनके नंबर बढ़ रहे मैं आपको स्रींशोट कर दूँगा कुछ बच्चे ऐसे हैं जो स्टेप वाइस बढ़ रहे हैं 400 455 500 500 500 575 580 590 610 ऐसे इनके नंबर बढ़ रहे हैं तो यह जो है इस इस दी कैटिगरी अफ एस्पर जो की सक्सेस्फुल होने वाले है फर्क नहीं पढ़ता इस से 200 नंबर ला रहे हो ना कोई फर्क से सेलेक्शन नहीं हो जाएगा आपको मेहनत करनी पड़ेगी अब यार मैं अपने इंड पर जितना कर सकता था प्यूसर जितना कर सकते ताप लोग बोलते हो क्यों नाम दे रहे हो कि कि लोग बेनेफिट हुआ है मैं आपको स्रीन शॉट शेयर करूँगा एक स्रीन शॉट कांकाश करेंगी हो यार अब लेक्चर अटेंड करने का उतना टाइम नहीं है क्योंकि आप अब आपका सेल्फ स्टेडी का टाइम है इसके साथ साथ अब सेल्फ स्टेडी के साथ कोश्चन्स वे सॉल्फ करो और कोश्चन्स मुझे नहीं पड़ता है आप कोई भी A, B, C, D कोचिंग से एंडोल की हो फर्क नहीं पड़ता यार मैं मैंने जो खुद मैंने experience किया मुझे पता है कि यार मैं मानता हूँ ना कि मैंने देखा है तो मुझे पता है कौन से questions important है government college के selection के लिए कहा आप गलती करते हो इसलिए मुझे पता तो जो मैंने मैंने और नबदीप न यार और इसके अलाबा मैंने और भी जो NCRT line word by word question बनायों है ना अपने telegram channel पर मैं इसलिए बना पाए कि मुझे पता है आप लोग महां गलती करोगे ठीक है तो मुझे पता है कि यार आपको आपको जो NCRT में डाइग्राम बनाये dicteota का polysiphonia porphyra इस सब में आप confuse करते हो right so I know that और उसके accordance में हम लोग ने यार 5000 जो questions है easy level में दिये होए है और यह must है यह आप करोगे तो आपका यार definitely बहुत जादा marks boost होगे और यह करने के बाद आप अपनी analysis देखो नीचे link दिया हुआ है मैं तो आपको personally suggest करूँगा जो आपनी macro preparation है वो आपने जो हम लोग की test series है उसके according करो या फर अगर आपकी preparation अलड़ी चल रही है क्योंकि आपको एक target मिल जाते कि 5 दिन मुझे यह करना है 10 दिन बात मुझे करना है macro preparation उसके according कर रहे हो और दिन की preparation आप पढ़ाई करो self study उसके साथ questions solve करो 200 से 200 questions per day solve होने चाहिए आपके आप 10 गंटे पढ़ रहे हो तो मैं कह रहा हूँ यार आप 16 गंटा अगर आप 14 गंटा पढ़ रहे हो तो effective 10 गंटा पढ़ रहे हो ठीक है so that is what I mean and बुरा लगा होगा तो यार प्लीज यार हाथ जोड के माफी मांग रहा हो लेकिन अगर कल को selection हो जाएगा ना मेरी बुरी बाते सुनकर भी तो मेरे को thanks बोल कर रहा हूं एक रिगार्डिंग भी काम कर रहा हूं बहुत सब कर रहा हूं कभी आराम से बता हुआ लेकिन अभी टाइम है वीडियो को यार बंद कर देना और उसके बाद पढ़ाई करने लग जाना बाश मेंट आग बंद करो मेरे टेलीग्राम चैनल को जोईन कर लो उसम जुआ के लाइंकर घ्लेग अंअटर घ्लत कर तो फोर्ट के कि अपनर कैलिये अपने लृट चैनल के लिए भी का धिच्वाइब कर तो अब सबस्क्राम सब्सक्राइब करोरो और यह सेलिश इमत्स मनो मैं आपको खूर बता दू लास्ट कुछ बच्चे होते हैं वो छुपा लेते हैं कि भाई कि मैंने ये ये बुक से पड़ा मैं नहीं बताऊंगा अपने फ्रेंड को गलत कर तो जानतों क्यों मैंने यह मैं जिनुन भी अपने एक्स्पीरियेंस पर बता रहा हूं आप शेयर कर दोगे न तो आपको एक इंसेक्योटी करो जितना ज्यादा शेयर करो अपने वाट्साइब सोरीज पर लगा दो अपने ग्रुप्स पर शेयर कर दो आपको डर लगेगा कि बाकी बच्चे को तो नहीं पता चलिया उसकी वज़े साब पड़ोगे और कुश्चन बैंक क्यार चाओ एंड्रोल करो मैं बर्सरी प्रिमियन मेडिकल कॉलिज एमस डेली और एक बात मानो यार जो बड़ी-बड़ी कोचिंग्स के आकाश, LN, रिजोनेंस जहां से भी पड़ रहो ना यार उसके मॉडियों से बहुत extensive है मैंने खुद लगाए थे लिकिन तब आपको जब आपने दो साल अच्छे से पड़